Hey everyone, this is Madhu. Another video is all about hair care videos. तो आप जैसे कि मेरे बालों की कंडीशन देख ही सकते हो, कितने ज़्यादा रफ, डैमेज, डल और ड्राई दिखाई दे रहे हैं। ऑल्सो जब बारिश का मौसम होता है ना, तब ये कंडीशन और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और उसी के साथ में बढ़ जाता है आपका हेयर फॉल। सो इन सब चीज़ों को क्योर करने के लिए आपको सबसे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपको ऑयलिंग करना। रेनिंग सीज़न हो, समर सीज़न हो या फिर विंटर, हमें ऑयलिंग हर टाइम पे करनी चाहिए क्योंकि बालों में नरिशमेंट होना भी बहुत ज़रूरी है। लास्ट वीडियो मैंने आपके साथ में शेयर किया है कि आप अपने हेयर क्वालिटी के अकॉर्डिंग ही हेयर शैम्पू, सीरम, टोनर जो भी आप चीज़ें यूज़ कर रहे हैं ना, वो हेयर के टेक्सचर और जो आपके बालों की क्वालिटी उसके हिसाब से करें। तो I have a low porosity hair और जब आप इस तरीके के डल, डैमेज, ड्राई बाल होते हैं और low porosity हेयर होते हैं तो आपको बहुत ही लाइट वेट ऑयल यूज़ करना चाहिए। ऑल्सो जो आपके बालों का जो नरिशमेंट है उसको भी बनाए रखे। रेनिंग सीजन में जब इस तरीके के बाल होते हैं ना तो हेयर फॉल हंड्रेड से भी ज़्यादा बाल निकलते हैं, मतलब हर जगह बाल ही बाल दिखाई देते हैं। बट now अभी मेरे बालों का टेक्सचर देखो पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो रहा है because of कि मैं haircare काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ध्यान दे रही हूँ और मैं जो भी सारी रेमेडीज़ वगैरह फॉलो करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती ही रहती हूँ। एंड हेयर ऑयलिंग करने के बाद आप एक हल्का सा लो बन बना लें या फिर हल्की सी ढीली सी पो, पोनी टाइप की बना लें। जब भी आप ऑयलिंग करें तो हल्का सा गुनगुना करने के बाद ही आप ऑयलिंग करें। एंड मैंने यहाँ पे यूज़ किया है एल्प्स गुडनेस का lavender argan oil vitamin E hair oil, जो कि बहुत ही लाइट वेट हेयर ऑयल है, अफोर्डेबल है, साथ में इफेक्टिव भी है, अफोर्डेबल के साथ में इफेक्टिव भी है। तो जब आपके बाल ड्राई रहते हैं ना, तब आप इसको एज अ सीरम भी यूज़ कर सकते हो, हेयर ऑयल के जैसे भी यूज़ कर सकते हो। इसमें लेवेंडर है जो कि सूद करता है आपकी स्कैल्प को, ऑल्सो आर्गन ऑयल तो हाइड्रेट करता है आपके बालों को और सॉफ्ट भी बनाता है। विटामिन ई आपके बालों का मॉइस्चर भी इंप्रूव करता है एंड शाइनी भी। Then personally I loving this product. ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट ऑयल है। This is a free from all fragrance, cruelty and silicone also. So bye and stay connect with love.